हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल स्वाध्याएकेडमी पर आज है 10 मई तो मैं लेकर आये हूं आज के 10 मई के जो इंपोर्टेंट करेंट अफेस के कॉस्चन है वो और साथ ही लेकर आये हूं 8 मई और 9 मई के भी करेंट अफेस के कॉस्चन सेला कोस्चन है पंडाडा कुटपा का निधन हो गया है वे कॉन थे तो पंडाडा कुटपा इन्हों ने के एच फटूनामेंट की सुरुआत की की फुल फॉल फौम होता है कोड़ावा फेमली होकी टूनामेंट यह जो टूनामेंट है यह 1997 में शुरू किया गया था और य 2015 में इन्हें राज़त्सव पुरुषकार से भी सम्मानित किया गया यह फोटो में कडपा कुडपा अगला कोश्चन देखते हैं किसकी 480 जयनती हाली में मनाई गई है तो पूरे राष्ट में 9 माई को महारणा प्रताप की जयनती 480 जयनती मनाई गई है बात करें महारणा प्रताप की तो इनका जन्म 9 माई 1540 में हुआ था और इनका जन्म जो है मेवाड के राजा उधै सिंग जुतिये के यहाँ पर हुआ था इन्हों ने 18 जुन 1556 को हल्दी गाटी का युद्ध लड़ा था और इनकी जो मृत्यु है वह 29 जनवरी 1597 में हुई थी अगला कोश्चन है जन्जातिय उध्यमों को बड़ावा देने के लिए ट्राइफेड ने किसके साथ हस्ताक्षर किये है तो जन्जातिय उध्यमों को बड़ावा देने के लिए एक सहयोग पर समझोते के आपन पर हस्ताक्षर किये हैं यह जो समझोता है यह आर्ट ओफ लिविंग फाउंडेशन ने जरूरत मंत जन्जातिय कारेगरों को निशुल्क राशन किट्स उपलब्द कराने पर सहमती विक्ष करने के लिए किया गया है बात करें हम जन्जातिय मामलों के मंत्री की तो अरजनमुंडा है और जन्जातिय मामलों के मंत्राले के राजमंत्री जो है वह है रेणुका सहरूता और वही पर आर्ट ओफ लिविंग की बात करें तो इसके संस्थापक स्रीश्री रवीशंकर है और इसकी जो स्थापना ह है वो 1981 में हुई थी और इसका मुख्याला बेंगलूरू करनाटक में इस्थे थे अगला कोस्चन है किस राजज में पान मसाला को एक साल के लिए बेहन कर दिया गया है तो जहारखंट सडकार ने राजज में पान मसाला के 11 ब्रांडों पर एक साल के लिए प्रतिवंद लगा दिया गया है बात करें जहारखंट की तो जहारखंट के मुख्मंत्री है हैमन्त सोरेन और जहारखंट के जो राजपाल है वो है दौपदी मुर्मू और यहां की राजधानी है राची और इसका जो गठन हुआ था वो हुआ था 15 नमंबर 2000 को अगला कोस्चन है ICMR ने COVID-19 टेस्टिंग किट की डिलेवरी के लिए किसके साथ हाथ मिला है तो ICMR का full form होता है भारतिय अरविज्ञान अनुसंधान परसद जिसने अपनी COVID-19 टेस्टिंग किट की डिलेवरी के लिए भारतिय डांक चिवा के साथ करार किया है इसके तैद क्या होगा कि ICMR के जो 16 छेत्री डिपो हैं उनसे देश भर में कोरोना टेस्टिंग के लिए जो चुनीगी अतरिक्त 200 प्रियोक साला हैं वहाँ पर टेस्टिंग के पहुँचाई जाएगी बात करें ICMR की तो इसके बरत्मार महा निर्देशक हैं बलराम भार्गव और इसका मुख्याला नई दिल्ली में इस्थे थे भारति डाक की स्थापना एक अप्रेल 1854 को हुई थी और इसका जो मुख्याला है वो नई दिल्ली में इस्थे थे अगला कोश्चन है रक्षा मंत्रा अलाए ने 37 एयरफील्ड के आधन की करण के लिए किसके सार्श समझोता किया है तो रक्षा मंत्रा अलाए ने भारती बायुसेना के 37 हवाई एड की बुन्यादी धाजों के आधन की करण के लिए टाटा पावर SDD के साथ समझोते पर हस् वहीं दूसरे चरण में नेविगेशन एड्स इंफ्रास्ट्रक्चर और अपको अपग्रेड किया जाना है इसके अलावा दूसरे चरण में आधनिक एरफील्ड उपकरण जैसे केट टू इंस्टूमेंट लेंडिंग सिस्टम और एरफील्ड लाइटिंग सिस्टम उपकरणों की इस्थापना भी की जाएगी अगला कोश्चन है कैलास मान सरूबर यात्रा के लिए नय मार्क का उद्गाटन किसने किया है तो हमारे बरतमान के जो रक्षा मंत्री है राजनास सिंग उन्होंने उत्तराखन में बनाएगी 80 किलोमीटर लंबी नई सड़क का उद्गाटन किया है यह जो सड़क है यह नियंत्रण रेखा के करीब लिपू लेक दर्रे से होकर कैलास मान सरूबर यात्रा के लिए एक नया मार्क खोलती है इस सड़क का जो निर्मान है वो सीमा सड़क संगठन ने किया है यह धारचुला उतराखंट से लिपूलेक चीन की सीवा तक केलासमान सरोवा र्यात्रा के मार के रूम में इस सड़क को बनाने का कारे पूरा किया गया है बात करें हमारे बर्तमान में रक्षा मंत्राले की तो रक्षा मंत्राले के जो कैंद्रिय मंत्री है वो रामनात सिंग है और राजनात सिंग है और इसका मुख्याल है नई दिल्ली में है और यहां के जो राज्जिमात मंत्री है वो है स्रीपाद एशो नायक अगला question है भारत को COVID-19 आपातकाली प्रिक्रियाओं के लिए 500 मिलियन डॉलर रिड देने की मंजूरी किस ने दी है तो AIIB अर्थाथ Asian Infrastructure Investment Bank ने भारत को COVID-19 आपातकाली प्रिक्रियाओं के लिए 500 मिलियन डॉलर रिड देने की मंजूरी दी है भारत को यह जो रिड दिया जा रहा है यह COVID-19 को सीमित करने के लिए प्रियासों के बढ़ावे में मदद देगा और सास्थी साजनिक स्वास प्रिडाली को मजबूत बनाने में अपनी प्रितिक्रियाओं की छमता को ब्यापक रूप से ब्यापक बनाने में और भविश्य में महामारी की चुनोतियों से निपटने की तयारियों के लिए इसमें सुधार होगा इससे पहले भी 17 अप्रेल 2020 को AIV ने COVID-19 संकट की रिकवरी के लिए 5 मिलियन डॉलर से बढ़ा कर जो सहाय तरासी थी उसको 10 मिलियन डॉलर कर दिया था बात करें AIV की तो इसका मुख्याल है बीजिंग चीन में है और इसकी जो सदस्च्चों की संख्या है वो है 78 और अध्यक्ष जो है जिन लिकुन अगला कोस्च्चन है प्रवासी राहत मित्र एप किसने लॉंच की है उत्तर प्रवासी योजनाओं और नौक्रियों में प्रवासी नामा के एक एप लॉंच की है इस एप को प्रवासी के स्वास्त पर नजर रखने के लिए सहयोक्त राष्ट विकास कारेकर्म UNDP के सहयोक से मिलकर विक्सित किया गया है इसके अलावा यह एप उन्हें सरकारी योजनाओं से भी जोड़ेगी और उनके कोसल के अनुसार नौक्री सर्च करने में मदद करने के लिए डेटा एकत्रत करेगी बात करें उत्तर प्रदेश की तो उत्तर प्रदेश के मुख्मंत्री है योगी आदितनात और यहां की राजपाल है आरंदी में पटेल अगला कोस्चन है किसने बित्वर्ष 2020-21 में भारत की GDP ग्रोथ को घटा कर सुन्ने किया है तो मुडिज ने चालू बित्वर्ष याने की 2020-21 के लिए भारत की सकरेलू उत्पाद की ग्रोथ जो है वो अपने पिछले अनुमान 2.6 से घटा कर सुन्ने कर दिये साथ ही जो बित्वर्ष 2021-21 है उसके लिए भी इसने अपनी GDP बद्धी दर बताई है जो 6.6 उभर कर आने की अनुमान लगाया गया है COVID-19 से प्रवावित होने के कारण नकारात्मक दिश्टी कोड जोखम में बद्धी को दर्साता है और इसी के कारण यह जो है हमारी जो ग्रोथ रेट है वो घटकर सुन्ने पर होने का अनुमान जताया गया है बात करें मूडिस की तो इसका मुख्याल है न्यूयर्क अमेरिक तो MCC अद्धक्ष की जो दूसरा कारेकाल समालने वाली सूची है उसमें स्रीलंगा के पूर्व कप्तान कुमार संकारा अद्धक्ष के रूप में अपना दूसरा कारेकाल समालेंगे MCC का फुल फॉर्म होता है मेलवन किर्केट क्लब कुमार संकारा ने पिछले वर्ष एक अक्टूबर को ये पदवार समाला था और वो अपने कारेकाल को पूर्ण करने वाले सदश्य अद्धक्ष बन गये हैं ये पहले गैर बिटिस अद्धक्ष थे जिन्होंने अपना प इसके साथ कोकिंग् कोल के लिए समझोता किया है तो भारत ने अभी हाली में रूस के सुदूर पूरी रैस चेतर और सेस आर्क्टिक छेतर गया है इसके तहट क्या होगा कि भारत हाइड्रोकारवन के लिए अपने सुरोतां में प्रियास में रूमें एक लंबे समय से कच्चे तेल की आपूरती के लिए तीर कालिंग सम्झोदेगी मांग कर रहा था और इसी के साथ में भारत को कोईले की पैट्रोलियम की जो सप्ला यह वहां से होती रहेगी बात करें कोल इंडिया की तो इसका मुख्याल है कलकत्ता में है और इसके सीडियो जो है अनेल कुमार चा अगला कोश्चन है बिश्वि प्रवासी पक्षी दिवस कम मनाया गया है तो हर साल 9 माई को दुनिया भर में वर्ड माइग्रेटरी वर्ड दे मनाया जाता है यानि कि बिश्वि प्रवासी दिवस इस दिन को मनाया जाने का उद्दिष प्रवासी पक्षियों के बारे में जागरुकता बनाना है और उनके संदक्षण के लिए अंतराश्टियों संयोग को महत्वत देने के बारे में जागरुक बनाना है इस बहस की जो थीम थी वो थी words connect our world थीम क्या थी words connect our world अगला question है किस राज सरकार ने सेवा निर्वित्ती की आयू को बढ़ाकर 59 बर्स कर दिया है तो तमिलनाडू सरकार ने सरकारी कमचारियों सिक्षकों और साजनिक छेत्र की एकाईयों में काम करने वाले कमचारियों की जो सेवा निर्वित्ती की आयू 58 बर्स थी उसको बढ़ाकर 59 बर्स कर दिया है इस फैसले के बाद जो लोग इस साल 31 मई को सेवा निर्वित्त होने वाले थे वे अब 31 मई 2021 को सेवा निर्वित्त होंगे बात करें तमिलनाणू की तो तमिलनाणू के बर्तमान जो मुख्यमंत्री हैं वो है थेरू इडपई के पलानि स्वामी और यहां के जो राजपाल है वो है बनवारी लाल प्रोहित अगला कॉस्चन है विश्व थेले सेमिया दिवस कम मनाया गया है तो हर साल आठ मगी को विश्व इस्तर पर वर्ड थेले सेमिया दिवस मनाया जाता है यह दिन थेले सेमिया की रोकताम करने के उपायों ट्रांसमिशन से बचने और बच्चों के स्वास्त के लिए जरूरी ठीका करण के महत्व के बारे में समाज और दुनिया भर के लोगों में जागरुकता फिलाने के लिए मनाया जाता है इस बच की थीम की बात करें तो इस बच की थीम है इस बच की थीम क्या है अगला गोस्चन है तो अभी हमारे बर्दमान के केंद्रिय स्वास्त परिवार कल्यान मंत्री डॉक्टर हर्स बर्दन ने हाली में COVID-19 के उपचार के लिए आयुस आधारित आयरवेद से जुड़ी पद्धितियों पर क्लिनिकल रिसर्च इस्टडीज और आयुस संजीविनी एप्लिकेशन का सुभारम किया है यदि बात करें आयुस की तो इसका फुल फॉर्म होता है आयरवेद योगा प्राकरतिक चिकत्सा युनानी सिध्धा और होम्योपैथिक और यह जो आयुस मंत्राला है और इसके साथ में इलेक्ट्रोनिक्स और सूचना प्रद्धुगी की मंत्राला है इन दोनों ने मिलकर ही इस एप को विक्सित किया है और इनका जो लक्ष है वो लगभग 50 लाक लोगों का डेटर जोड़ाने का इनका लक्ष है अगला कोश्चन है पियोके और गिल्गित बाल्टिस्तान के लिए भी मौसम पूर्वानुमान कौन जारी करेगा तो भारतिय मौसम बिभाग ने जम्मू और कस्मीर गिल्गित बाल्टिस्तान लद्दक और मुझपरावाद को जम्मू और कस्मीर के मौसम संबंदी उप्र भाग में सामिल करना शुरू कर दिया इसके साथ ही अब मौसम विभाग इन छेत्रों में का मौसम पूर्वानुमान भी जारी करेगा बात करें भाग मौसम विभाग की तो इसका मुख्याला नई दिल्ली में है और इसकी स्थापना 1875 में की गई थी अगला कोश्चन है मुद्रा स्पीती से निपटने के लिए किस ने अपनी करेंसी बदलने का निर्णे किया है तो हाली में इरान की सरकार ने अपनी मुद्रा का नाम बदल कर तोमान रखने का फैसला किया था और इरान की राष्टी मुद्रा रियाल को तोमान में बदला जाएगा जिसमें एक तोमान 10,000 रियाल के बराबर होगा रियाल से 4-0 हटाने की बात जो है वो 2000 वर्स 2000 से चल रही है लेकिन इसको मजबूती जो है वो 2018 में मिली जब अमेरिकी राष्टपती डोनाल टरंब ने 2015 में इरान के साथ हुई नुकलियर डियल को मानने से मना कर दिया था और फिर इस पर फिर से कड़े प्रतिबंद लगा दिये गए थे क्योंकि बात कर इरान की तो इरान के अभी बरतमान राष्टपती है हसन रोहानी और इसकी राजधानी है तहरान अगला कोश्चन है किसने सफलता पूर्वक अपना नया राकेट लॉंच किया है तो जो रॉकेट है लॉंग मार्च 5B यह हाली में चीन ने चांद पर लैंडिंग की योजना के तहट अपने नय रॉकेट को लॉंच किया इस रॉकेट का नाम है लॉंग मार्श फाइब भी और यह सपलता पूर्वक अध्रिक्ष में पहुंचा दिया गया है इस रॉकेट को वेंचांग लॉंच साइट से लॉंच किया गया है जो चीन के हैं दीप पर इस्तित है बात करें चीन की तो चीन की राजधानी है वीजिं और सम्मान का दिन कम मनाया गया है तो दुतिय विश्वियुद्य के दोरान जो लोगों ने अपनी जान गवाई थी उनकी श्मृति और सम्मान के लिए जो दिन है वो आठ मई और नौ मई को मनाया गया है इस दिन दुतिय विश्वियुद्य के सभी पीड़तों को सिद्ध तो जाने माने निर्देशक और कई पिक्सर फिल्म अर्थात एनिमेटिड फिल्मों की कहानी लिखने वाले रॉब गिप्स का हाली में निधन हो गया है उन्हें कई पिक्सर फिल्मों के लिए जाना जाता है जिसमें टॉम स्टोरी टू फंडिंग निमो मांस्टर्स यूपी बॉल इंसाइड आउट टू अन्वर्ड ये इनकी कुछ पिसिद्ध फिल्म में हैं अगला कोस्चन है 2022 तक कौन UNEP की गुडविल एंबेजडर बनी रहेंगे तो संयुक्त राष्ट परियावरंड कारेकमर थाथ UNEP द्वारा बॉलीवड अभी ने त्री और परियावरंड बिद दिया मिर्जा ने भारत की गुडविल एंबेजडर के रूप में कारकाल को 2022 तक बढ़ा दिया गया है अब ये 2022 तक UNEP की गुडविल एंबेजडर बनी रहेंगी इसके अलाबा लोकप्रिय अभीनेत्री संयुक्त राष्ट के सतत विकास लक्ष की भी समर्थक है जो दिया मिर्जा है ये गुडविल एंबेजडर के रूप में कारकाल बढ़ने के बाद अब संयुक्त राष्ट में स्वच बायू स्वच समुद्र वन्य जीव संरक्षन और जलवाई परिवर्दन सहत प्रमुक्षेत्रों पर संदेश फ्यलाने के लिए कामजारी रखेंगी बात करें संयुक्त राष्ट परियावन कारेकरम की तो इसका मुख्याल है नेरोभी केन्या में है और इसके अभी बरत्वान कारेकारी ने देशक हैं इंगर एंडर्सन अगला कॉस्चिन है स्कूली छात्रों को मिड़े मिल राषन उपलब्द कराने वाला पहला राज कौन के बाद अब छात्रों को उनके घर पर आंगनवाडी कारे करता हूं पंचायत पितिनिदियों और स्थानिय सिक्षकों की मदद से मिड़े राषन मिल वित्रण किया रहा है बात करें मद्द प्रदेश की तो मद्द प्रदेश के बरत्मान मुखमंत्रियं सिवरास सिंग चो इस अभियान के अंदर गत सरकार कोरोना बाइरस लोकडाउन के कारण प्रदेशों में फसिल लगभग 15,000 भारतिये नागरेकों को बापस लाएगी यह जो मिशन है यह सरकार दौरा चर्णबद तरीके से किया जाएगा यह 7 मई से 13 मई 2020 तक 12 देशों में अपने नागरेकों को पापस लाने के लिए लगभग 649 की संचालन किया जाएगा अगला कोश्चन है वर्ल्ड राड क्रॉसडे कम मनाया गया है तो हर साल विस्विष्टर पर 8 मई को वल्ड राड क्रॉसडे मनाया जाता है इस दिन को रेड क्रोस और इंटरनेशनल कमेटी ऑफ दा रेड क्रोस सुसाइटी जो है वो हेंडरी डूरेंट की जहनती के रूप में मनाया जाता है यह दिन उन लोगों को समय पे थे जो भोजन की कमी विभिन्य प्राकृतिक आपदाओं और युद्ध सहत किसी महामारी से पीडित होत तो इराक के पूर्व खूफिया प्रमुक मुस्तफा अलकदीमी इराक के नए प्रधानमंत्री बन गये हैं अर्थात अलकदीमी को इरिया का प्रधानमंत्री निक्त कर दिया गया है पूर्व पीम आदल अब्दुल महंदी ने पिछले साल नमंबर में अपने पत से इस्तिपा दे दिया था और इराक की संसद ने आपात काली सत्र बलाकर कादिमी सरकार की कठन को मंजूरी दे दी बात करें इराक की तो इराक की राजधानी है बगदाद और इसकी मुद्रा है इराकी दिनार और अभी इसके जो प्रधानवंतरी बन गए है वह है अलकादिमी अगला qeosčion है, तो बिश्व एथिलेटिक्स दिवस 2020, इस बर साथ मही को मनाया गया है, बिश्व एथिलेटिक्स दिवस की तारीख हर साल बदलती रहती है, जिसे IAAF द्वारा निर्धारित किया जाता है, हाला कि इसे अधिकांस मई के मईने में ही मनाया जाता है। पहला विष्व Athletics जीवस का बनाने का मुल उद्देश है वह को एठेलेटिक्स के युवाओन की भाधगेदारी करने के लिए प्रोशाइद करना है। बात करें आई एए एफ की तो इसका मुख्याला मुनेकों में है और इसके जो अध्यक्ष है वो है सेविस्टियन कोई और इसकी स्थापना हुई थी 1912 में अगला कोस्चन है आयुस कवच कोविड एप किस ने स्वारम किस ने किया है तो उत्तरपिदे सरकार ने को लोगों के स्वास्त को बहतर बनाने के लिए जरूरी इम्म्यूनिटी में सहयोग करने के लिए आयुस कवच कोविड एप लॉंच किया है यह जो एप है यह कोविड 19 के खिलाफ लडाई में उपयोगी हो सकता है इस एप को आयुस मंत्राला ने विक्सित किया है बात करें उत्तर प्यदेश की तुत्तर प्यदेश के मुख्यमंत्री है योग्याद इतनात और यहां के राजपाल है आनंदीवें पटेल अगला कोश्चन है कोविड 19 टेस्ट बस किसने लॉंच किया है तो जो कोविड 19 के लिए एक टेस्ट बस जो है लॉंच किया है यह भाद्य प पूर्व चात्रों की परिशत के अनुसार सभी 23 आयाइटी का बैस्विक पूर्व चात्र निकाए 100 दिनों के भीतर परिक्षण समता बढ़ाएगा और कोविड 19 महामारी को नियंतित करने में स्वास्थ विभाग का संयोग करेगा अगला कॉस्चन है भारत डाइनेमिक्स लिमिटेड ने किसके किफायती बेंटी लिटर बनाने के लिए समझोता किया है तो आयाइटी कानपर और भारत डाइनेमिक्स लिमिटेड ने किफायती बेंटी लिटर बनाने के लिए एक समझोते पर हस्ताक्षर किया है बात करें भारत डाइनेमिक्स का प्रधान कारया लगी तो यह हैदरावा तेलंग नाम है और इसके MD और CEO जो है वो है सिद्धार्त मिसरा अगला कॉस्चिन है पुना इस्तमाल किये जाने वाले PPE किट के लिए IAT दिल्ली के साथ किसने समझोता किया है तो PNB हाउसिंग फाइनेंस द्वारा दिल्ली के भारतिय प्रोजोगी संस्थान के साथ सरकारी हस्पतालों में आपूर्ति किये जाने वाले पुना प्रयोज्य व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण अर्थाद PPE के अनुसंधान और विकास में सहयोग करने के लिए एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये गए इस समझोते का उद्देश किफायती टिकाओ और पुना अस्तमाल किये जाने वाले PPE, surgical gown और मास्क बनाने में नीऊजित किये जाने वाले एक अदुत्तिय प्रोटोटाइप सामक्गरी के अनुसंधान और विकास को बढ़ावादेना है इन स्थाई PPE, surgical gown और मास्क के सूचीवद्द सरकारी इस पदालों में आपूर्ति की जाएग तो नीति आयोग ने बरिष्ट नाग्रवकों के लिए लॉंच किया है यह सुरक्षित दादा दाधी और नानानी अभियान बात करें नीति आयोग की तो नीति आयोग के बरतमान अध्यक्ष राजीब कुमार है और नीति आयोग के CEO जो है वो है अविताप कांत किसकी 169 जैनती के उपलक्ष में बर्चुल कारेक्रम का आयोजन किया गया है तो हाली में राष्टिया अधनिक कला संग्राले ने गुरुदेव रविंदना टेगोर की 169 जैनती के उपलक्ष में एक वर्चुल कारेकरम का आयोजन किया है इस वर्चुल टूर का सीर्षक जो है वो गुरुदेव जर्नी ओफा मैस्ट्रो दो हिस विजुल कोकेबलरी सीर्षक क्या है गुरुदेव जर्नी ओफा मैस्ट्रो दो हिस विजुल वोकेबलरी रखा गया है इस वर्चुल कारेकरम में महुमु की पितिवा साली कलाकारों द्वारा बनाए गई 102 कलाकृतियों को धलक पाने का अफसर मिलेगा बात करें रविंद्ना टेगोर की तो ये प्रिसिद्ध कभी उपन्यासकार और चितिकार थे वह अपन्यास गीतान जली के लिए 1913 में साहतिका नोबल पुरुषकार से सम्मानेत होने वाले पहले भारतिये थे इसके अलावा उन्होंने भारत और बंगलादेश का राष्टे गीत भी लिखा हुआ है राष्टे आधने कला संग्राले की बात करें तो इसके महान रिदेशक है अद्वेत चरण गड़नायक अगला कोस्चन है निगाह कारेक्रम किसके दौरा सुरू किया गया है तो संक्रम में आशा कार करता हूं स्वास्त और आंगनवाडी कार करता हूं कि तैनाती की जाएगी ताकि घर में क्वारिंटाइन रहने के तोरां सोसल डिस्टेंसिंग को दूर बनाए रखने के लिए सामन जागरुकता पैदा कर सकें जिससे उन्हें किसी भी संभावित संक्र कर्यंट नामक पुस्तक के लेखक कौन है तो बजन क्रिया को ओश्तक की जीवनी पर लिखी गई है अ कि इस पुस्तक में बभारतिय शेयन अकादमिय में सामल होने के बाद विजन थापर की यात्रा और उनके अन्वावो पर आधारे थे जहां से वे एक अच्छे धिकारी बन कर उभरे थे अगला कोश्चन है P.A.C. के अध्यक्ष कौन बनाये गए हैं तो लोकसवा में कांग्रेस के नेता अधीरंजन चौधरी को पुना संसत की लोक लेखा समीती अर्थात पार्लियमेंट पबलिक अकाउंट कमेटी P.A.C. का अध्यक्ष निक्ष किया गया है उन्हें लोकसवा अध्यक्ष ओंबिल्डा द्वारा समीती के अध्यक्ष के रूप में दुबारा निक्ष किया गया है बात करें P.S.E. की अथात लोक लेगा समीती की तो यह 22 सदस यह एक समीती होती है जिसमें 15 लोकसवा सदस्च और 7 राजसवा के सदस्च एक वर्ष के लिए निर्वाचित किये जाते हैं अगला कॉस्चन है श्रम ब्यूरो के महानिर्देशक का कारभाल किसने समाला है तो भारतिय आर्थिक सेवा अधिकारी D.P.S. नेगी ने श्रम एवं रोजगार मंतराले में श्रम ब्यूरो के महानिर्देशक का कारभाल समाला है इसके अलावा नेगी ने मंतराले के बरिष्ट श्रम और रोजगार सलाकार का भी पद गरहन किया है यह 1985 बेच के भारतिय आर्थिक सेवा अधिकारी है इस ने कारभार को समालने से पहले नेगी श्रम और रोजगार मंतराले की तो इसका मुख्याला नई दिल्ली में हो और इसके राज्यमंत्री सोतंत्र प्रभार जिनके लिए है वो हैं संतोस गंगवार अगला कोस्चन है आर्वियाई केंद्रिय बोर्ड के नया निर्देशक किसे निक्ट किया गया है तो आर्थिक मामलों के सचिप तरुन बजाज को भारती रिजर्ब बैंक के केंद्रिय बोर्ड का नया निर्देशक बनाया गया है उनकी निक्ति भारत सरकार द्वारा मंज सक्मेराश्ट में है एगला गॉस्चन है सब्सक्रास कम मना गया है तो इस 7 महीवों 20 विस्टर पर बह Mercedes-son het बहुत मनाणा गया दवस जो है वहां बहुत्ध्ध पूरुनिमा का दिन है और यह दुनिया भर में बुद्धों द्वारा सब से पवित्र दिन माना जाता है इसी दिन क्या हुआ था कि भगवान गौतम बुद्ध को आत्मग्यान की प्राप्ति हुई थी हर साल स्युक्त राश्ट द्वरा इस दिवस को मनाया जाता है अगला कोश्चन है CSD COVID एप किस ने लौँच किया है तो चंडीगर प्रसासन ने COVID-19 से संबंदित जानकारी उपलब्द कराने के लिए CSD COVID नामक एक नया मूबाइल एप लौँच किया है इस एप को Society for Promotion of IT in चंडीगर द्वारा विक्सित किया गया है एप एक सिंगल प्रेटफॉर्म के रूप में कार करेगा जहां राज के नागरिक, प्रसासन और भारत सरकार दौरत जारी किये गए सभी दिशा निर्देश, आदेशों और सुजनाओं के बारे में जान सकते हैं बातका ने चंडीगर की तो यहां के उपरा जिपाल है पीपी सिंग बदनौर अगला कॉस्चन है विसाका पटनम गैस रिसाव तराजदी में कोंड़ी की डताजदी का रिसाव Ooh और प्रडेश के विसका पटनम में स्थित counts मैं स्टिरीन गैस के रिसाव श्याब के काराण आपमान में हुए परिवर्तन को बताया जा रहा है तो यह थे आज के करेंट अफ्यर्स के इंपोर्टेंट कोश्चन्स इसकी पीडिये फाइल आप हमारे टेलिग्राम चैनल और वीडियो के सब्सक्राइब करें धन्यवाद